इन मनुवादियों की आप बौखलाहट देखिए, वो इस तरीके की, इस कदर दरिंदगी पे उतर आए हैं कि अब उन्होंने जो डॉक्टर रितु धरने पे बैठी है, उनके जो साथी थे आशुतोष, उन तक पे हमला कर दिया है। हम इस पूरी वीडियो में हम आपको अच्छे से बताएँगे। नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। डॉक्टर रितु जो डेढ़ सौ दिन से धरने पे बैठी हुई थी, आठ फैकल्टी गेट नंबर चार के पास, हमने आपको पहले वीडियो में बताया था कि किस तरीके से उनका धरना हटा दिया गया था। वहां से पुलिस वाले आते हैं और उनका धरना, उनका जो भी टेंट वगैरह लगा होता है हटा के चले जाते हैं। और जब रितु आके देखती देखती किस तरीके से उन्होंने टेंट वगैरह जो धरने पे बैठी हुई थी हटा दिया गया और उसके बाद उसको गंगा जल से धोया गया। इस तरीके के डॉक्टर रितु ने चीजें बताई गई थी कि हम वहां बैठे थे तो इस तरीके की भेदभाव अछूत माना गया और उसको गंगा जल से धोया गया। और उसके बाद जब छह तारीख को ये ऐलान किया गया था कि वो बड़ा धरना प्रदर्शन करने वाली हैं, तो उससे एक ही दिन पहले पांच तारीख को भीम आर्मी का स्टूडेंट प्रेसिडेंट जिसका नाम आशुतोष है उस पे हमला किया जाता है। गरम-गरम चाय फेंकी जाती है, जिस तरीके से उसका पूरा हाथ जल जाता है। और उसके बाद वो वीडियो और वो फोटो Twiter पे, एक्स पे पोस्ट करती हैं डॉक्टर रितु और तमाम चीजें लिखती हैं किस तरीके की दरिंदगी, और बता रही हैं कि ये जो हमला है ये पूरा आरएसएस वालों की तरफ से किया गया था, ये किस तरीके से चाय फेंकते हैं और ये धरना जो बड़ा धरना प्रदर्शन है उसको रोकने की कोशिश की गई थी, लेकिन उन्होंने हार नहीं मारी। उन्होंने फिर भी कहा कि हम छह तारीख को बड़ा धरना प्रदर्शन करने लगेंगे। आप देखिए किस तरीके से मनुवादी जो हैं वो बहुजन लोगों पे किस तरीके से अत्याचार कर रहे हैं, मतलब एक धरना भी नहीं देने दे रहे हैं, इस तरीके से टेंट हटा देना। और उसके बाद अब ये तमाम चीजें नजर आ रही हैं कि आशुतोष को हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ गया कि इस तरीके से उन, उन पे चाय तक फेंकी गई, गरम-गरम चाय फेंकना ये कहाँ तक सही है कि धरना रोकने के लिए वो इस हद तक गिर गए हैं कि भीम आर्मी के प्रेसिडेंट आशुतोष पे चाय फेंकी गई है। और ये जो पूरी फोटो या वीडियो है आपको एक्स पे मिल जाएगी, इस पे डॉक्टर रितु लिखती है, हम आपको पढ़ के बता देते हैं, हम आपको फोटोज या वीडियोस तो नहीं दिखा सकते हैं, लेकिन आप एक्स पे जो पोस्ट की गई है डॉक्टर रितु की उस पर उस पर जाकर देख सकते हैं। हम आपको उनका ट्वीट जो किया गया है उसको पढ़ के सुना देते हैं। डॉक्टर रितु ने मीना कोटवाल के जो पोस्ट है उसको रीपोस्ट करके लिखा है कि आज शाम दिल्ली यूनिवर्सिटी में आरएसएस के गुंडों ने दलित छात्र नेता आशुतोष बौद्ध पर जानलेवा हमला किया, गरम चाय फेंकी, लाठी चाकू से वार। मतलब आप देखिए गरम चाय फेंकने के बाद लाठी चाकू से वार तक किए गए हैं कि ये बहुजन समाज का जो लोग आते हैं वो धरना तक ना दे पाए। इस हद तक मनुवादियों की बौखलाहट बढ़ चुकी है कि धरना देने पर भी अब रोक लगा दिया गया है। एक शांतिपूर्वक धरना अगर चल रहा हो उस पर रोक लगानी हो तो चाय फेंक देंगे, इस तरीके की चीजें नजर आएंगी कि हमला करने तक की कोशिश करेंगे। बाद इस पर सुमित चौहान का जो डॉक्टर रितु ने रीपोस्ट करके लिखा था कि देश की राजधानी में पढ़े लिखे दलितों का ये हाल है तो आप अंदाजा लगाइए कि जातिवाद के अड्डे कहे जाने वाले गांव देहात में क्या हालत होगी। ये भयावह है। दिल्ली पुलिस क्या कर रही है? क्या दलितों पर हमला करने की खुली छूट दे दी गई है?
यह N C S G O I आप हैं या, या चले बसे। आशु विद्रोही पर हमला करने वालों को तुरंत गिरफ्तार किया जाएगा और डॉक्टर रितु सिंह मामले में आरोपी प्रिंसिपल को तुरंत गिरफ्तार किया जाएगा। डेढ़ सौ से डेढ़ सौ दिन से धरने में बैठे डॉक्टर रितु सिंह को अभी तक न्याय मिला, न्याय नहीं मिला है और उसके बाद अब ये सब चीजें सामने आ रही हैं कि जो आशुतोष थे उन तक पे हमला किया गया, चाय फेंकी गई और उसके बाद चाकू से वार करने तक की कोशिश गई कि जो आंदोलन है ये आगे ना बढ़ पाए, इनका जो विश्वास है वो तोड़ने की कोशिश की गई कि बहुजन समाज को कभी न्याय नहीं मिल सकता है। डॉक्टर रितु एक पढ़ी लिखी प्रोफेसर को तक को निकाल दिया गया। आप सोचिए बहुजन समाज को किस तरीके से टारगेट किया जाता है, अपनी बात रखने का अधिकार तक नहीं दिया जाता है और जब चीजें आंदोलन पे उतर आती हैं तो इस तरीके की जो चीजें की जाती हैं कि चाय फेंक देना और उन पे हमला कर देना ताकि वो अपना धरना प्रदर्शन रो, ताकि उनका धरना प्रदर्शन रुक जाए और चीजें आगे ही ना बढ़ पाए और उनको न्याय ना मिल पाए। इस तरीके की चीजें और भी एक्स पे लोग प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। आशुतोष बौद्ध ने खुद लिखा है कि अभी तो ली अंगड़ाई है, आगे और लड़ाई है। 6 फेब को एक बड़ा आंदोलन होने वाला है, एक बड़ा आंदोलन का रूप लेने वाला है कि बड़े स्तर पे लोग आएंगे और जो डॉक्टर रितु हैं उनका साथ देंगे, एक बड़ा प्रदर्शन होने वाला है। उसी को लेके ये लोगों ने ऐलान किया था। उससे एक दिन पहले खबर आती है कि आज शाम को आशुतोष पे हमला कर दिया गया है। इसमें महमूद प्राचा भी लिखते हैं, हर जुल्म का हिसाब होगा, आरएसएस, ओआरजी और अमित शाह साहब भारत के संविधान की ताकत हर मजलूम को न्याय हो, न्याय और हर जालिम को सजा दिलाने के लिए काफी है। याद रखना, भूलना मत, जितने जुल्म करने हैं कर लो, अंबेडकरवादी डरने वाले नहीं है। कल सुबह दिल्ली विश्वविद्यालय में मिलेंगे। मतलब इसके बाद उन्होंने सीधा बोल दिया कि अंबेडकरवादी जो है, जो अंबेडकर के संविधान पे चलने वाले जो लोग हैं, बाबा साहेब, बाबा साहेब ने संविधान दिया है, हमें ये अधिकार देता है कि हम नहीं रुकने वाले, हमें न्याय लेकर रहेंगे, चाहे कितने भी दिन हो जाए, ये आंदोलन चलता ही जाएगा। चाहे आप लोग हमला कर लें, चाहे जो अमित शाह की पुलिस है वो तक उनके खिलाफ हो जाए, लेकिन फिर भी वो लोग नहीं रुकेंगे, आंदोलन जारी रहेगा। और जो डॉक्टर सविता रॉय है, जो एक मनुवादी प्रिंसिपल है और इस तरीके से बहुजनों को निकाल देती है ताकि बहुजन पढ़ ही ना पाए, प्रोफेसर ही ना बन पाए, उनके खिलाफ उन्होंने सोचा है कि उनको गिरफ्तार करवा के रहेंगे। तो इसके बाद ये चीज देखी जाती है कि जो भाजपा सरकार है जिसे जनता ने ही चुन के सत्ता पर बैठाया था, उसके बाद अब वो बहुजनों का साथ ही नहीं दे रही है। जहां पे जो MODI, जो प्रधानमंत्री MODI जी है वो खुद कहते हैं हम ओबीसी हैं, और उसके बाद जब, जब ये बहुजन समाज के लोग सामने आते हैं तो अमित शाह की पुलिस ही है उनका टेंट उखाड़ के फेंक देती है और उनको धरना तक का, धरना तक की आज़ादी नहीं दी जाती है। इस तरीके की चीज़ें आपको तमाम देखने को मिल जाएंगी। बहुजनों के साथ हमेशा ऐसा होता है, बहुजन ने जब भी आवाज़ उठाने की कोशिश करी है तो उनको दबा दिया जाता है, मतलब आप अपनी आवाज़ भी नहीं उठा सकते हैं। जो बाबा साहेब ने संविधान दिया वो हमें ये अधिकार देता है कि गलत हो, गलत चीज़ें जो हो रही हैं उसके खिलाफ हम आवाज़ उठा सकते हैं, हम न्याय मांग सकते हैं। लेकिन किस तरीके से जो ये भाजपा सरकार है बहुजनों के साथ गलत करती है उनको और उनको आगे तक बढ़ने की छूट नहीं देती है कि जो आपने लक्ष्मण यादव का ही केस देख लिया वो कि अपने इतने साल दिए थे जो दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ाने के लिए, उसके बाद उनको एकदम से नोटिस आता है, उनको निकाल दिया जाता है कि आप योग्य ही नहीं हैं। और उसके बाद डॉक्टर रितु का भी केस देख लीजिए, तमाम ऐसी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। और आपको हमने पहली वीडियो में बताया था किस तरीके से उनके साथ ये होता है, टेंट हटा दिया जाता है, उसके बाद उसे गंगा जल से धोया जाता है। और उसके बाद राजेंद्र पाल गौतम एक्स पर लिखते हैं कि यह वास्तविक चरित्र है भाजपा व इनके जातिवादी गुंडों का। और दुख की बात तो यह है कि दिल्ली विश्वविद्यालय के कुलपति ने विश्वविद्यालय को आरएसएस की गुंडई का अड्डा बना दिया है। इनके गुंडे, इनके गुंडों की यह कायराना हरकत है और इसके बाद भी ये हमारे बच्चों के मनोबल को तोड़ नहीं पाएंगे। आपका अंत अब करीब है। सीधे तौर पर राजेंद्र पाल गौतम आरएसएस को टारगेट करते हुए बोल रहे हैं कि इनका अंत अब करीब करीब है और मनुवादियों की गुंडई अब नहीं चलेगी। चाहे कितना भी ये लोग हमारे ऊपर वार करने की कोशिश कर लें, बहुजनों पे चाय फेंक दें, चाहे चाकू से वार करने की कोशिश कर लें, पर इनका जो मनोबल है वो नहीं टूटेगा और ये धरना जो है वो नहीं रुकेगा, चाहे कितनी भी कोशिश कर ली जाए। जिस तरीके से मनुवादी इस दरिंदगी पे उतर आए हैं और तमाम चीजें आपको देखने को मिल ही जाएंगी, उसके बाद भी इनका मनोबल नहीं टूटने वाला है, क्योंकि सब इनके साथ है, पूरा बहुजन समाज जो है वो इनके साथ है। पाएंगे जिस तरीके से डॉक्टर रितु लड़ रही है, 6 तारीख को बड़ा प्रदर्शन होने वाला है, तो आप आइए उनका साथ दीजिए ताकि बहुजन की आवाज बन के वो आपकी बात भी आगे रख सके, ताकि जितने भी बहुजन ये प्रोफेसर हैं, बहुजन और भी लोग हैं, वो इस तरीके से दब ना पाए और जो अमित शाह की पुलिस है इस तरीके से रोक ना पाए उनको। तो आपसे ये भी अपील है कि उनका साथ दे ताकि डॉक्टर रितु को आगे बढ़े, जो 150 दिन से इनका आंदोलन चल रहा है ये रुक ना पाए, न्याय मिल के रहे और जो डॉक्टर सविता राय हैं वो गिरफ्तार हो सके, क्योंकि मनुवादी से बैठे ये प्रिंसिपल इस तरीके से बहुजनों को आगे ही नहीं बढ़ने देगी तो बहुजनों का क्या होगा। बाकी जो पूरी जो खबर है इस पे आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। धन्यवाद।